हाँ तो दोस्तों, फिर से हम आप लोग के लिए NSP रिलेटेड एक नया इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ। इस वीडियो में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे, जो प्रॉब्लम अभी काफ़ी सारा स्टूडेंट के साथ हो रहा और कमेंट पे कमेंट आ रहा है कि सर इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है, सॉल्व भी नहीं हो पा रहा, तो कैसे सॉल्व करेंगे, क्या प्रॉब्लम है, तो सब कुछ आप लोग को इस वीडियो में डिटेल्स में बताऊँगा। तो अगर आप लोग NSP अप्लाई किए हैं और आपका फॉर्म के साथ कुछ अगर प्रॉब्लम हो रहा है या फिर प्रॉब्लम हो सकता है कि आगे हो या फिर ना भी हो, अगर आप लोग NSP अप्लाई किए हैं तो वीडियो को थोड़ा सा टाइम निकाल के जरूर देख लीजिएगा। हो सकता है आज नहीं तो कल अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम हो जाए तो आप लोग अभी क्या करेंगे उसका भी प्रोसेस देख लीजिए। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। पहले बात करते हैं कि स्टूडेंट का फॉर्म देख पा रहे हैं, ये स्टूडेंट इस बार बीस इक्कीस सेशन के लिए स्कॉलरशिप अप्लाई किया था, NSP scholarship application is marks as defective by the district nodal officer इस स्टूडेंट का अभी हो गया। अभी प्रॉब्लम बहुत बड़ी है, क्या प्रॉब्लम हो रहा है मैं अभी आगे बता रहा हूँ, ठीक है। उससे पहले मैं अपना स्कूल का एक स्टूडेंट का डिटेल्स को यहाँ पर ओपन करके दिखा देता हूँ। इस स्टूडेंट का देख पा रहे हो दो दो बार डिफेक्टिव हुआ, तीन बार डिफेक्टिव हुआ है, चौथा बार में इसका वेरीफाई हुआ है। डिफेक्टिव का मतलब पहले आप लोगों को समझा देता हूँ, जिसको नहीं पता, जिसको आप लोग समझ लीजिए कि डिफेक्टिव का मतलब क्या होता है। अगर आपका फॉर्म कोई भी ऑफिसर, इंस्टीट्यूट हो या फिर district nodal officer, state nodal officer, अगर डिफेक्टिव करते हैं, मतलब आपका फॉर्म में कोई त्रुटि है, कुछ गलती है, उसको आप सुधार के दोबारा फाइनल सबमिट कर दीजिए, आपका आगे फिर वेरीफाई हो जाएगा। देख पा रहे हैं इस स्टूडेंट का इनकम गलती था तो इंस्टीट्यूट से, मतलब हम खुद ही इसका फॉर्म डिफेक्टिव किए थे कि इनकम सर्टिफिकेट में कुछ और था और फॉर्म में कुछ और डाल दिए, तो इनकम एडिट के लिए किए, फिर सुधार के फिर वेरीफाई कर दिए। फिर उसके बाद पता चला स्टूडेंट ने फिर से गलती कर दिया, अपना परसेंटेज प्रीवियस का परसेंटेज भी गलती कर दिया, मतलब प्रीवियस का परसेंटेज इन लोग का ग्रेडिंग था ए प्लस बी, तो जैसे कि ए सिक्सटी टू एट्टी रहता तो ये एट्टी फाइव या फिर कुछ डाल दिया था, जिसके वजह से इसको दोबारा डिफेक्टिव करना पड़ा था। तो इंस्टीट्यूट एक बार वेरीफाई करने के बाद डिफेक्टिव नहीं होता। तो फॉर्म के लिए हम डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर तक का कांटेक्ट किए कि एक स्टूडेंट है जिसका नाम ये है और ये बाय मिस्टेक अपना परसेंटेज कुछ मिस्टेक कर दिया, तो आप उसका फॉर्म को डिफेक्टिव कर दीजिए, दोबारा फिर वेरीफाई कर दीजिएगा। तो देख पा रहे हैं हमारे यहाँ का जो डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर है वो तुरंत एक दो घंटा बाद डिफेक्टिव कर दिया। देख पा रहे डिफेक्टिव प्लीज़ चेक परसेंटेज करके डिफेक्टिव कर दिया। फिर दोबारा हम यहाँ से देख पा रहे हैं ये वेरीफाई कर दिए स्टूडेंट का फॉर्म, और वेरीफाई करने के बाद अभी अभी मतलब क्लियर इसका final verify by district nodal officer हो गया, इसका फॉर्म में कोई दिक्कत नहीं है। अभी मेन प्रॉब्लम क्या हो रहा है इसका फॉर्म में देखिए, इस स्टूडेंट का application marks is defective by district nodal officer हो रहा है, ठीक है। मतलब डिफेक्टिव डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर किया है, किस लिए किया वो भी प्रॉब्लम देख लीजिए। Bonafide institute certificate not uploaded as per given format in NSP.
मतलब बोला जा रहा है कि बोनाफाइड जो इंस्टीट्यूट का जो बोनाफाइड आप अपलोड किए हैं वो यहाँ पर NSP का NSP का जो फॉर्मेट है उस तरह का नहीं अपलोड किए हैं। मतलब NSP scholarship में हम लोग जब भी डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं साइड में बोनाफाइड का फॉर्मेट दे देता है, डाउनलोड करते हैं तो NSP खुद से आपका नाम, आपका application number, date of birth, school college का नाम लिख के दे देता है कि इसको आप प्रिंट कराइए और प्रिंसिपल से या हेडमास्टर से साइन करा के दोबारा अपलोड कर दीजिए। बस NSP का बोनाफाइड सिंपल जो NSP देते हैं। लेकिन अगर हम लोग कोई भी अदर स्कॉलरशिप अप्लाई करते हैं, जैसे ई कल्याण झारखंड स्टेट का या यूपी या फिर कोई अदर स्कॉलरशिप बड़ी या फिर कुछ भी स्कॉलरशिप अगर हम लोग अप्लाई करते हैं, वहाँ पर अगर बोनाफाइड सर्टिफिकेट मांगा जाता है तो हम लोग स्कूल के द्वारा दिया जाने वाला बोनाफाइड सर्टिफिकेट को अपलोड करते हैं। मतलब स्कूल अपना डिजाइन करेगा, अपना मॉडिफाई करेगा, स्कूल का नाम ऊपर में देगा, हेडिंग डालेगा, नाम फलना फलना ये सब लिख के सिग्नेचर मोहर करके अपलोड करना पड़ता है। लेकिन NSP का बोनाफाइड का रूल है कि जो NSP देगा उसको डाउनलोड करना, सिग्नेचर मोहर करा के आपको अपलोड कर देना, उसका नाम NSP खुद से बाय डिफॉल्ट रहता ही है। लेकिन ये स्टूडेंट ऐसा नहीं किया था, बोनाफाइड अपना स्कूल कॉलेज में जैसे मिला था उस फॉर्मेट को अपलोड कर दिया था, जिसके वजह से ये प्रॉब्लम हो गया और डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर इसका फॉर्म डिफेक्टिव कर दिए। ये प्रॉब्लम एक स्टूडेंट के साथ नहीं हुआ, जितना कोई किया है या फिर बोनाफाइड कुछ भी अपलोड किया है, नहीं भी अपलोड किया तो उसके साथ ये प्रॉब्लम हो रहा है। लेकिन पहले मैं आप सभी स्टूडेंट को और जो डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर वेरीफाई किए इनका फॉर्म, उनको भी कहना चाहूँगा कि NSP में जब भी हम लोग डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं वहाँ पर रेड कलर में ऊपर में लिखा हुआ रहता है कि अगर आपका अमाउंट पचास हज़ार से कम आएगा तो आप कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं भी करते, खाली फाइनल सबमिट अगर कर देंगे और इंस्टीट्यूट अगर आपका फॉर्म वेरीफाई कर दिए तो आपको डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर भी वेरीफाई कर देंगे या फिर आगे और प्रोसेसिंग होते रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। लेकिन यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर, ये स्टूडेंट का गलती ये था कि अपना बोनाफाइड का जो फॉर्मेट था वो गलत फॉर्मेट था और उसको अपलोड कर दिया था। अगर बोनाफाइड स्टूडेंट अगर बोनाफाइड अपलोड नहीं भी करता तो फॉर्म इसका आगे डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर वेरिफिकेशन कर देते हैं, क्योंकि NSP का रूल ही है पचास हज़ार तो आपको मिलने वाला है नहीं, क्योंकि ये स्टूडेंट ग्रेजुएशन कर रहा है, स्टूडेंट देख पा रहे हैं कॉलेज से ग्रेजुएशन कर रहा है, ठीक है, तो इसको पचास हज़ार तो मिलेगा नहीं कि सारा डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे, बोनाफाइड ये वो नहीं भी अपलोड करते, डायरेक्ट फॉर्म भरते, फाइनल सबमिट करते, अगर इंस्टीट्यूट आपका फॉर्म वेरीफाई कर देते हैं तो बाकी आपका सब कुछ वेरीफाई ऑटोमेटिक हो जाता। लेकिन बात है गलती हो गया सो हो गया। अभी देख पा रहे इस स्टूडेंट का प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म में आ रहे हैं, इसका एप्लीकेशन फॉर्म आ गया, आप बोलेंगे कि डिफेक्टिव तो हुआ है तो इसका फॉर्म को हम अभी बोनाफाइड को अपलोड कर देंगे। तो सभी स्टूडेंट के साथ ये हो रहा है कि सेव एंड कंटिन्यू करने के बाद फॉर्म और आगे जा ही नहीं रहा।
ये हो रहा सर्वर का प्रॉब्लम, जबकि NSP में देख पा रहे, जबकि NSP में final verification date for scheme of minority ministry affairs has been extended 25 फरवरी 2021। यहाँ पर देख पा रहे हैं 25 फरवरी तक इसका डेट एक्सटेंड हो गया है और 20 फरवरी तक था इस स्टूडेंट का, यहाँ पर डिफेक्टिव किया है 16 फरवरी को, देख पा रहे हैं 16 फरवरी को, और इसका डेट था 20 फरवरी तक, लेकिन ये स्टूडेंट 17 को भी अपलोड करने का ट्राई कर रहा था, लेकिन इसका फॉर्म मतलब इसका आगे और हो ही नहीं रहा था। सेव एंड कंटिन्यू के बाद आगे होगा तब ना अपना बोनाफाइड जो NSP का बोनाफाइड है उसको डाउनलोड करेगा, प्रिंसिपल से सिग्नेचर कराएगा, फिर अपलोड करेगा। ऐसा हो नहीं रहा क्योंकि ये सर्वर का प्रॉब्लम है NSP का, या फिर NSP बहुत ज़्यादा स्टूडेंट जब अप्लाई कर दिया तो NSP बोल रहा बंद करो, सबका फॉर्म डिफेक्टिव है, रिजेक्ट है, जो भी है, कोई फॉर्म आप सुधार भी नहीं सकता, यही प्रॉब्लम हो रहा। या फिर आप अपना डिस्ट्रिक्ट के जहाँ पर आपका कल्याण ऑफिस है, डिस्ट्रिक्ट कल्याण ऑफिस, जहाँ पर डीए मतलब जो डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर आपका फॉर्म वेरीफाई कर रहा है, जो जहाँ पर वेरीफाई करते हैं वहाँ जाके बोलिए कि आप डिफेक्टिव तो मेरा फॉर्म किए हैं सोलह को, हम सोलह को ही अपलोड कर रहे, बोनाफाइड तो अपलोड नहीं हो रहा था, सत्रह को भी कर रहा था अपलोड नहीं हो रहा था, जबकि अभी मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स का डेट एक्सटेंड भी हुआ पच्चीस फरवरी तक, फिर भी स्टूडेंट अपना कोई भी अगर किसी का भी फॉर्म अगर डिफेक्टिव हुआ है तो वो सुधर नहीं रहा, ठीक है। मान के चलिए डिफेक्टिव कोई भी डॉक्यूमेंट आप बोनाफाइड के वजह से हुआ है या फिर कास्ट के वजह से हुआ, तो ये प्रॉब्लम NSP खुद से करके रखा, ब्लॉक करके रखा है कि अभी स्टूडेंट कोई भी स्टूडेंट सेव एंड कंटिन्यू होगा ही नहीं, देख पा रहे हो ही नहीं रहा। मतलब ये NSP अपना सर्वर में करके रखे, किसी भी स्टूडेंट को और आगे नहीं जा रहा, तो आपको डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर से कांटेक्ट करना है, जाके बताना है कि ये प्रॉब्लम हो रहा है, आप ऊपर में कांटेक्ट कीजिए, जो भी सर्वर है प्रॉब्लम है, जो भी दिक्कत है उसको सही कीजिए। और जितना स्टूडेंट का फॉर्म डिफेक्टिव कर दिए हैं, अगर आपको कोई भी गलती लगा आप डिफेक्टिव किए हैं तो ठीक है, कोई बात नहीं, तो आपको सुधारने का जब आप मौका दिए तो उसको सुधारने के लिए वेबसाइट को सही कर दीजिए। आप, आप लोग खुद से जाएंगे डिस्ट्रिक्ट कल्याण ऑफिस, डिस्ट्रिक्ट नोडल ऑफिसर जहां वेरीफाई करते हैं, वो फिर आगे कांटेक्ट करेगा, उसका जस्ट आगे तो सबका कांटेक्ट नंबर रहता ही है, कांटेक्ट करेंगे तो वो अगर ये सर्वर प्रॉब्लम हो रहा तो ज़रूर जल्दी सही कर देंगे। पच्चीस तक टाइम है, आप लोग जाके कॉन्टैक्ट कर लीजिए। तो बस इस वीडियो में इतना है, बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो कि मैं आप लोगों को शेयर कर दिया। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए, फ्रेंड को शेयर कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए नया नया अपडेट पाने के लिए। चलिए मिलते हैं अब दूसरे वीडियो पे।